Hello students, आज हम लोग जो कुष्टन बैंक का स्पिरिज जो हम लोग सुरू किया हैं उसमें Animal Kingdom का जो हम लोग वीडियो बनावेंगे इस चैप्टर से जो Animal Kingdom है इस चैप्टर से मतलब प्रतेख साल जो है कम से कम मतलब तीन से चार कुष्टन का जो है एंविरेज है पर एक साल कुछा अब तक जो है हम लोग का जो 33 साल वाला जो question है उसमे 150 प्लस question से पूछा जा चुका है तो उसको हम लोग जो है अलग-अलग वीडियो में इसका जो है solution हम लोग बनाएंगे तो आज इसका पहला वीडियो हम लोग देखते हैं चलिए आगे बढ़ते हैं Animal Kingdom भी बड़ा important है एक conceptual chapter है कुछ खास characters याद करके हम question को पकर सकते हैं बहुत सारी जनकारिया खुद अपने आप में हम लोग जानते भी रहते हैं इसलिए इस chapter के जो question है अगर उसको खुद ध्यान से पढ़ा जाए तो question का solution अपने आप क्या हो जाता है मिल जाता है तो चलिए बनाते हैं हम लोग question देखते हैं कि अगर कि अगर कि अगर कि अगर कि अगर कि देखिए तो इसमें जो सेलेक्ट किया गया है जैसे जैसे NCRT में जो टॉपिक दिया हुआ है उसी के अनुरूप जो है क्या किया गया है तो बेसिस और क्लासिक ही केसर में पहला कुछन कुछ रहा है कि ट्रूशिलोम ट्रूशिलोमेट्स विट सेगमेंटेशन ऑफ बड़ी तो चलिए यह सब बहुत सारे जो है इसमें जितने भी च्वायस है यह सारा जो है फीचर्स उसमें है यहां पर अगर सब मन फीचर को अगर यहां पर सेगमेंटेशन जो है अला करता है सेगमेंटेशन जो है सेगमेंटेशन फीचर्स ए तीन सेगमेंटेशन का फीचर्स तीन फाइलम में है यह है एने लीडा एने लीडा आर्थरो पोडा और कोडेटा यह तीन फाइलम है जिसमें सेगमेंटेशन का कैरेक्टर पाया जाता है यह सारा कैरेक्टर में और भी फाइलम्स है लेकिन इस सेगमेंटेशन केवल इस तीनों फाइलम में ही है सेगमेंटेशन का फीचर्स तो इसलिए यहीं तीन बला जो है हमारा एंसर हो जाएगा क्योंकि यहां एक segmentation हमारा features दिया हुगा है और segmentation में हम लोगों को जानना चाहिए कि केवल यह तीन ही फाइलम है एनलीडा, arthropoda और core data तो देखते हैं एनलीडा, molaska, molaska में segmentation नहीं होता है बाकि यह सब feature है एनलीडा, arthropoda और core data यह हमारा मिल जा रहा है एनलीडा, arthropoda, molaska फिर उसी को बदल दिया है तो अगर थोरा जो है हम देखे नहीं बताएंगे थोरा दिमाग भी लगाया जाए तो यह चीज अपने आप बन जाता है तो इस question के माध्यम से हम लोगों के एक चीज प्राप्त हुगा कि segmentation का जो character पाया जाता है एनिमल्स में उसके तीन ही फाइलम में जो है character होते है एनलीडा, arthropoda और chordator तो यह बहुत सारा कुछ भी दिया है उस सबसे कोई इस सेंसर के नेचर पर कोई कि effect नहीं परता है यह segmentation के character जो है इस question का मुल बात है इसलिए हमरा answer क्या हो जाएगा एनलीडा, arthropoda and chordator चलिए अब है which of the following animals are true chilomets with bilateral symmetry यह features है और true chilomets होना चाहिए और bilateral symmetry ऐसा कहरे रहे तो adult echinodermata adult echinodermata radial symmetry होता है हम लोग इसको जो है describe इसलिए करते चलते हैं कि हम लोग देखे हैं question का solution करते वक्त मनें इसी में से question क्या करता है घुमा फिरा कर रिपीट करता है तो अगर इसी को conceptually पहुण लिया जाए तो आपका question बहुत question इससे जो है टकराएगा कुछ question तो हुबहु भी टकराया है आप देखेंगे और कुछ question का जो 24 है उससे ही answer बना है जिसे देखिएगा अब बाइलेटर से में टूट एडर्ट एकाइनो डर्माटा टूज सीनो मेट्स तो है लेकिन रेडियल से मेट्री है तो यह answer नहीं हो जाएगा हो सकता है कि कोई question सेटर के दिमाग में आये तो वो क्या कर ले अपना एडल्ट एकाइनो डर्माटा का जो है सीमेट्री पूछ दे तो याद रखिएगा रेडियल सीमेट्री इसका जो लारवल फॉर्म होता है उसमें बाइलेटर सीमेट्री होता है चलिए स्के हलिमेंथिस स्के हलिमेंथिस जो है वो новых नहीं 42 सलोमेट्स नहीं है स्के हलिमेंथिटिस यह एक ऐसना फाल naar तो यू नहीं है लेकिन सुवर्मिनमेः जयो इसलिएस एंसर नहीं होगा प्लै हेलमेंतिस तो प्लैटि हेलमेंतिस भी ट्रूसिह नहीं है यह इनशच मेंट्रेस फिरियं में हो जाएगा इनलिण हो जाएगा तो ऑनलिण फाइलम में क्या होता है एक टूसी लूमेट्स की सुरुआठ तो इसी फाइलम से नहीं होता है और बाइलेटर्म केयरेक्टर्श में उर इसा नीट दूहजार नुश में है यह नीट गो जार है के सवाल है vibes फॉल cables आर टिरीपलो बलस्टी त्रीपलो भल्स्टी थीरी इंगवयोनल लेयर का बना हो फिरी जर्मिनल लेयर का बना हो इक्तोडर्म, इंडोडर्म और मिजोडर्म, तो एक और है फ्लैटवर्प, एस्पोंज, कोरयल्स, टीनोफ़ोरा, तो आपको जानना चाहिए कि इस्पोंज, एस्पोंज में पोरी फेरा, पोरी फेरा एक डीपलो बलास्टिक है, क्या है? है कॉर्ल्स हैं और दिपलो ब्लास्टिक है तीनो फोरा यह थी आपको डिपलो बलास्टिक है, यह फ्लैट वर्म जो है अशलमेंश का सदस न bear है प्लिए bit है और हिल मेंश का सदस है और है मिन क्या होते हैं ट्रिप्लो ब्लास्टिक होते हैं इसलिए इसका एक टेंसर क्या हो जाएगा लाइट वर्म हो जाएगा चलिए अब एक सवाल है हम लोगे पास कि which of the following statement about certain given animal is correct किसी खास animal के लिए a statement दिया है तो कहता कि कौन सा कोवरेक्ट है तो कहता है कि roundworm roundworm मनें एसके हलमेंथिस फाइलम का सदस्य है roundworm और pseudo-sillumate उपर हम दो देखे थे कि जो एसके हलमेंथिस जो है एसके हलमेंथिस फाइलम ही एक ऐसा फाइलम है पूरे animal kingdom में जो क्या होते हैं और pseudo-sillumate है तो यह statement पहले ही क्या हो गया शही हो गया हमको लगता है कि यहीं अंसर होना चाहिए करें चलांते देखते हैं कि मुलासका अ जो में गलत है मिलासका क्या है इंसेक्ट शूड़ा सिलामेट यह भी गलत है इंसेक्ट है को है को खूक है कि इंसेक्ट जो है मुलस्का सीलो मेट मुलस्का सीलो मेट है उसके बाद में इंसेक्ट जो है इंसेक्ट भी आर्थो पोड़ा का सदस है वह सीलो मेट है है उसके फ्लैट वर्प प्लैटी हल्मेंथिस झौशी जो है प्लैटी हल्मेंथिस तक क्या होता है और मैंट है इसीलिए पहले ही यह हम्लों का जो एंसर मिल गया है कि राउंड वर्ब मैं इसके हल्मेंथिस ञ स्धिर को सीनु युमे MD होता है चलिए तो अब कर रहा है कि which of following group of animal is bilateral symmetrical and triploblastic इसमें यहीं कुछ से नहीं पूछे जा रहे हैं और क्यारेक्टर्स पर अधारित है तो bilateral symmetrical and triploblastic तो तो देखिए इसके हल्मेंथिस यह से हल्मेंथिस जो है वह क्या है हे बाइलेटरल है है कि यह आटेंपो embolos है टीनो फोर्स हे यह घुने पियाद इंशना क्या है आपको एड़ियों सिमेट्री कि और कि Christ earlier जो नहीं होगा कि यह अद्र क्यों नहीं होगा तो यहांदा करेगा आपको आगे जो है बनाने में चली ऑँड़ स्पोंज भी इसपोंज है इसपोंज तो साथ होती है स्टीक औरöm ऐस्पोंटिरी के सास ए भी क्या होते हैं डीपलो बलास्टिक होते हैं इसलिए एंसर छट गया सिलेंट्रेट्स सिलेंट्रेट्स और टीनो फोर्ट दोनों जो है सेम कारेक्टर बला है टीनो फोर्स और यह दोनों एक जैसा है तो इसलिए एंसर भी यही हो जाता है तो इस तरह से अगर आप रियली कॉंसिप्ट समझ रहे हैं तो आप इसके हिलमेंथिस राउंड वर्म का क्या कर सकते हैं लीख सकते हैं क्या होगा बाइलेटरल सिमेट्री ट्रिप्लो ब्लास्टिक स्यूरो सीलो में अधर देखे थे हम लोग इस तरह से करेक्टर आप देख सकते हैं जली मेटामेरिक सेग्मेंटेशन इस दा करेस्टेरिस्टिक्स ओफ देखिए हम पहला ही सवाल जो हम लोगा है उसे रिलेटेट है यह जो मेटामेरिक सेगमेंटेशन का चरिक्टर है ब्राइड इंपोर्टेंट हैं यह मेटामेरिक सेगमेंटेशन क्याषि टीरि कि एवल तीन फाइलम में जो है यह पाया हीं जाता है हो कौन है इनलीडा, आर्थरो पोड़ा और कॉर्डाटा अब इसमें से दिख लेना है मुलास के कॉर्डाटा होगा नहीं, पलैटी हेलमेंथिस आर्थरो पोड़ा होगा नहीं तो इनलीडा एंड आर्थरो पोड़ा हो जाएगा इनलीडा एंड आर्थरो पोड़ा हो जाएगा, इसमें मेटामेरिक सेगमेंटेशन पाया जाता है तो यह भी हम लोग देख लिए कि यह वो सेगमेंटेशन का जो कारेक्टर है उसके लिए बस तीन फाइला में हैं, इसलिए देखिए कई बार कुसर हम लोग को मिलना है अचलिए यह भी बड़ा इंपोर्टेंट है, एंड रेडियल पेंटामेरस सिमेट्री इन एडल्ट स्टेज, बिलॉंग्स टू फाइलम यह एकाइनो डर्माटा का जो है थारेक्टर है इकाइनो डर्माटा में जो है दो तरह की सिमेट्री होती है अचलिए रेडियल और बाइलिटरल तरह रेडियल जो है एडल्ट स्टेज में आप बाइलिटरल लार्वल फॉर्म तो वहीं दे रहा है यंग फॉर्म यंग फॉर्म मतलब लार्वल फॉर्म लार्वल फॉर्म यहां लार्वल स्टेज तो यहां यंग स्टेज भी दे सकता है ना यंग स्टेज के बदला में लार्वल स्टेज भी दे सकता है तो बाइलेटरल सेमेट्री को होगा यंग स्टेज यहां लार्वल स्टेज में और रेडियल पेंटामेरस स्टेज में होग नेनल या किनो तरमतर की यह पिंटार्विस से इंडे से फिर्फ जिल होगा तो हुआ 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 है टीशु ग्रेड और्गनाइजेशन बाला जो है दूग फाइल में है आपको याद रखना होगा जहां भी टीशु ग्रेड और अर्गनाइजेशन पूछेगा वहां पर कौन होगा आपको सीलेंटेरेटा या नाइड एरिया और दूसरा होगा तीनो फोरा टीनोफॉरा तो इसमें कोई है नहीं तीनोफॉरा दूग वह ऐसा फाइलब है जिसमें क्या होता है टीसु ग्रेड़ पर और्गनाइजेशन दो ही फाइला में पाया जाता है वो सिलेंट रेटा और टीन उपरा है कुछ भी इसी से कुर्शन बना सकता है और हाइड्र एक्सिलेंट रेटा है इसलिए इंसर क्या हो जाएगा करा का है चले शिलों इज फाउंड बितीरुन सिलों जो है किसके बीच पाए जाता है तो मीजो ड्रम मेजो डrmyn body wall मतलब इंड़ emissions अब इंड़ निगा इस पर आगे भी हम लों कुछा बिलम को को सिलों कहता है करा कि Besides ने लिदा न आर्थो पोड़ा को छोड़ कर मेता मेरिजम इज इग्जीवेटेट्ट वाई थे फिर कई कई पूसन मिला यहां पर मेता मेरिजम मेता मेरिजम का मतलब हो गया मेता मेरिक सेगमेंटेशन Metameric Segmentation Metameric Segmentation Metameric Segmentation Metameric Segmentation कर रहा है कि Beside Enelida and Arthopoda Enelida and Arthopoda को छोड़ कर Metameric Segmentation किसमें पाई जाता है तो हम लोग उसी समय से बात करते आ रहा है कि पूरे Animal Kingdom में पूरे Animal Kingdom में जो है तीन ऐसा फाईलम है Enelida, Arthopoda और Codata जिसमें Metameric Segmentation है Metameric Segmentation है जो पूछे वोई चीज़ होगा तो क्या हो जाएगा? Codata हो जाएगा तो Enelida, Arthopoda और Codata में क्या है? Segmentation का करेक्टर है Metameric Segmentation है जो आप से पूछेगा वो इसाब जबाब देंगे जाएगा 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 कराएगी फिर वहीं सब करेक्टर है Bi-Lateral, Symmetrical and Oscillomate त्पूच एनिमल सार तो थीनोफोरा है तो थीनोफोरा रेडियल से मेट्री का है यह होगा नहीं तिनोफोरा में क्या होता है रेडियल से मेट्री प्लाइटी हेलमेंथिस जो है आपको बाइटरल सिमेट्री और और सीलोमेट है ते यह ही एंसर होना है एसके हेलमेंथिस त्यूकि हम जानते हैं कि एसके हेलमेंथिस में क्या है तो तो जब इसके हेलमेंथिस में अभी छट गया और सीलोमेंथिस यह चाहत गया शीलोमेट करेंद दें रहा है रेडियल से मेट्री से एच्छंट गया तो इसलिए एकुरेट एंसर क्या हो गया हम लोगा प्लाइटी हलमेंथिस हो गया नीट 2020 में पूछे हुआ है इस तरह से आपके पास तिंचार गो कारेक्टर है उसी को जो है क्या करना है हर फाइलम में जो है सिट करना है चलो ए मैच क ऐसो आफ गिल्थ स्ली जो है साइक्टो एंस का क्यरेक्टर है साइक्ले स्टोंट का कutetर है हे ट्रश situations औरल हूर्य अव यह को जो है यह कॉने वरत नई निटीश गार तो अप्वाइजनेस्टिंग ट्राइगों जो है ट्राइगों जो है ट्राइगों मतलब एक कार्टरिजिनस फिस है जिसमें प्वाइजनेस्टिंग होता है इस तरह से अंसर सही क्या हो जाएगा है एक का एक क्या हो जाएगा है टू और दो का तीन सी का चार और इस तरह का जो च्वाइस होगा नीचे देख रहा है हम लोग इसमें क्या हो जाएगा इसके अंसर हो जाएगा इदर आगे नहीं क्या नबर के पॉसंट हो है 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 तो क्या था हो है दो तीन चार एक नहीं है तो इसका है ऐसे उसे मिला लेना है अपना इंसर यहीं सब्सक्राइब तो दो हजार बीस का जो है पूछा हुआ कुसे नहीं अब जो है वीच व फॉलुएं स्टेटमेंट आर्ट्रू फॉर दा फाइलम कोड़ेक्टा के लिए कौन सा जो है इसमें अप्शन जो है टू है कता है कि इन इवरो कोड़ आटा नोटो कोड एक्स्टेंड़ फ्रॉम हेड तो टेल एन परजेंट थ्रॉआउट दियर लाइफ नहीं इवरो कोड़ आटा इवरो का मतलब क्या होता है टेल तो इवरो कोड़ आटा जो है एक सब हाइलम है कोड़ आटा का तो इवरो कोड़ आटा में नोटो कोड जो है केवल टेल रिजन में है टेल ओनली, नोटो कॉर्ड जो है केवल? टेल में पाये जाएगा, चलिए, इन भर्टीबरेटा, नोटो कॉर्ड इज परजेंट दूरिंग दा इम्ब्रायोनिक प्रियोड ओनली, नहीं, भर्टीबरेटा में नोटो कॉर्ड जो है, क्या होता है? अच्छे चलिए देगे, सेंटर नर्वस सिस्टम इज डॉर्सलेन, होलो, कॉर्ड आटा इज डिवाइडे इंडू थीरी सफाइलम, हेमि कॉर्ड आटा, टूनिक आटा एन, नहीं, हेमि कॉर्ड आटा नहीं होगा, इसलिए इसका एंसर जो है, सही सही एंसर कुन हो जाएगा यह भी गलत है, यह वर्टिवर्टा नोटो कॉर्ड परजेंट डूरिंग दा इंडूरा इन, प्रिएड वर्ण ली, और उसके बाद में चेंज कर जाता है कॉंची में, वर्टिवरी में, तो B जो है, और सेंटर नर्वस सिस्टम, डॉर्सलेन, होलो नर्वस सिस्टम, B और सी बाला कोई च्वाइस होगा, यहीं अंसर से क्या होगा, तो इस तरह से कॉर्ड डाटा के दूब कारेक्टर भी इसमें हम लोग सीख लिए, चलिए देखते हैं फिर इसके, यहीं सब थोड़ा सा कुस्टन देखे क्या करता है, थोड़ा सा बढ़ाता है, लेकिन फिर यह भी ड़ड़ना नहीं है, यह कोई भारी चीद नहीं है, यह भारी नहीं है, कोई गिरिगेरियस, यह आपको जो है, कॉलम 1 और कॉलम 2 में मिलान करना है, गिरिगेरियस मतलब जून्द में रहने वाला, गिरिगेरियस मतलब जून्द में रहने वाला, और पोलिफएगस सिंस्क जो है आपको लोकोस्टा है तो लोकोस्टा है इसका हो गया लेकाश्रा टीडा टीडा जो है जो है जूनुद में चलता आएके बार जो होता है मानने पॉलिफेगस मैंने बहुत ये बार में बहुत फसल को क्या करता है बढ़बाद कर देता है तो उसब को पॉलिफेगस बहुत पिलत याद करें हम लोग emergency बात किये और एक लकुर्ब्ट में संवेट्री का च्रॉ?!" है यह काइनो दर्मटर्पीलं और यह काइनो डर्मटर्पील मनिंल मेता स्कूर्पियंस का जो है तो दो गया है और उसके बाद में बायो लूमिनेंस मने इस एनिमल से लाइटिंग देता है ना वह है टीनो प्लाना यह तिसरा है मनें बायो लूमिनेंस की घटना आपको टीनो फोरा में पाया जाता है टीनो फोरा टीनो फोरा जो एक फाइलम है उसमें बायो लूमिनेंस की घटना जाती है जयो प्रदीप्त बोलते हैं मैंने किसी जीव से लाइटिंग आना तो ए टीनो प्लाना जो है आपको तो टीनो फोरा का क्या है एक एक जामपल है तीनो फोरा का एक जामपल है इसलिए यह में आ जाएगा अब आपको करना है कि एक चार होना चाहिए तो एक चार हम को देखिए यहीं से इंसर हम लोग ज्यादत देखने की जरूरत नहीं है अगर हम जानते हैं कि हमरा एक पूरे ठेहरे देखिए, यहां पर ए में चार एके वह इच्वाइसे में हैं, दूसरा देखने की जरूरते नहीं है, तब निस्चित है कि यहीं अंसर क्या होगा, सही होगा, तब मिलान वाला में इस तरह से भी आपको जल्दी मिल गाता है, चलिए. अब जो है, यह कहां गया है थी वाला है, ते नहीं वाला है, चलिए, मैच दफॉलिंग और गिरिजा मुथ है, ब किडिए नहीं है, रेस्पेक्ट्टिव कैरेक्टरिश्टिक्स, पाइला जो है, सने यह मॉल स्ने। पाहिला क्या है मुलास्तिक उसके मांत में रेडुला नाम का प्रांसवर्स तीथ का एरेंजमेंट तरह जिसको बोलते हैं और ईस पीसिंग औरगन का तो उसमें क्या होगा चरिए माल फिजर ती सिंप कि यह आर्थौ अपोरा का है यह सक्रेट यूर्गन क्या है हां माल फिजर टी वल्स यॉसा हो गया प्ली रॉइरो ब्रैं किया तिनो फोरा का एक सतास है तो तीनो फोरा में क्या होता तो देखिये तो क्या है एक का तीन है तो यह जो चाहत लेंगे ना च्वाइश का इसे बनाते हैं जो कि एक तीन हमको पूरा पता लग गया है तो इसको चाहत दिये अब यह तीन बन गया वखिर आगे बढ़ते हैं B का चार है तब B का हाई चार है तो होई यह अपने छोट गया तो B के चार आ गया यहीं से हमारा अंसर क्या हो जाएगा प्राप्त हो जाएगा लेकिन आपको एकुरेट जानकारी होना चाहिए मैशिंग के लिए बड़ा असानी से मैशिंग का सवाल बन ज फ्यूरा किसका सदस से है एकाइनोडर्माटा का फाइसेलिया फाइसेलिया किसका है सिलेंट्रेटा का पिंकटाडा मुलस्का का प्लानेरिया प्लाहटी हेलमिंटिस का तो फ्यूरा जो है एकाइनोडर्माटा का एक अतीन हो गया फाइसेलिया चार पिंकटाडा एक और प् प्लेटी हेलमेंथिस इस टाइप से हम लोग क्या करेंगे एक देखेंगे कौन सा च्वाइस है इसमें इसको याद करना होगा एक का एक का कौन है इक आइनों अभिवरा है तीन तीन और फाइसेलिया का चार तीन चार एक तीन चार एक तो देखिये तीन चार एक हाई एंसर हो जाएगा तुमाइच विच अव द फोलिंग आप अंडर्गों मेटामोर्फोसिस मेटामोर्फोसिस कौन मेटामोर्फोसिस कौन नहीं जाता है और्थ वं टूनिकेट मोथ और स्टार फिस इसका एंसर जो है और्थ वं टूनिकेट माउथ और स्टार फिस तो इनलीडा में जो है मैंने और्थ वं में जो है इसमें क्या होता है कि कोई लार्वल फॉर्म ना यादा कोकुन से सीथे क्या हो जाता है अपना तो मेटा मॉर्फोसिस उसी में न होगा मेटा मॉर्फोसिस है क्या कि लार्वल स्टेज क्या जो है क्या होना transformation adult stage larval stage से जब adult stage में transformation होता है तो उसको metamorphosis कहते हैं और बाकी सब में larval stage पाये जाता है जब आप पढ़िएगा study करिएगा details आप देखीगा सब में larval stage है जिसमें larval stage होगा में metamorphosis होगा इसमें larval stage नहीं है इसलिए में हो जाएगा आइडेंटिफाइद भर्टी ब्रेट गुरूब ऑफ अनिमल्स करेक्टराइजड बाइ क्रॉप एन घिजार इन इस डाइजेस्टी प्रा इंपोर्टेंट कुसम कई बार जो है इसा वाद मुछा क्रॉप इन घिजार तो क्रॉप इन घिजार जो है एविस का करफ का उर्वक का जो है जो है जी पेजन का परना है तो जब बॉट्स के अलिमेंटि जानाव डाइजेस्टी शितम बढ़ जाता है तो उसमीं क्रॉप एन गिजार अ है का जी सरक्तराता है बाहित एक प्रॉप और गिजार को और ऑ लोग एंटीं आपि सिम्हेंट एक कॉर्डेट में लेकिन कॉर्डेट में बोडस हीं है जहां पर उसके कानाल में में डाइज़सिफ eu system में र गिजार क्रॉप में क्या होता हि भोजन जमा होता है इत श्टोड होता है और गिजार में उसका ग्राइंडिंग के जाता है पीसा जाता है चलिए वीच वन आप दीज एनिमल्स नॉट होमो थर्म का मतलब क्या होता है कि जो अपने सराउंडिंग के टेम्परेचर को बाडी टेम्परेचर से अड़ेस्ट कर ले उसको हमो थर्म कहते हैं तो ए मार्कोपश चिलोन, कैमेलस और सिटे कुला यह सभी मैमल्स है ना यह सभी मैमल्स है और मैमल्स क्या होते हैं होमो आइडियो थर्म होते हैं लेकिन यह जो है रेप्टाइल्स है तो रेप्टाइल्स क्या होते हैं पॉआई कुलो थर्मीर्मस होते हैं वह अपने बाडी टेम्परेचर को इन्भार्मेंट की टेम्परेचर की साथ रजस्ट नहीं करता है बाडी का टेम्परेचर तब घट जायेगा जब surrounding and temperature घड़ जाएगा और temperature बढ़ जाएगा जब surrounding temperature बढ़ जाएगा तो इसलिए क्या हो जाएगा note दिया है यह हो जाएगा बाकी सब करेगा चलिए अब देखते हैं हम लोग इन्पोर्टेंट करेस्टेरिस्टिक्स डैट हैमी कोर्डेट सेयर विद कोर्डेट एक ऐसा कोर्ड मने कारेक्टर बताना है आपको जो की हेमी कोर्डेट को जो है प्रडेट के साथ क्या कर सके सेयर कर सके मतलब उसको जो है तो ड्हिंट्रल्ट बॉर्डर नर्व कॉर्ड नहीं रवकारेंजियल स्वित गिल्छलिट्स फ्राइविधाव गिल्ट अब जो तो एस सब फिरेंजियल गिल शीलिट्स जो है दोनों में जो है है हेमिक और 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 दोनों में है ये वेंटल टूबलर नर्फ कर्ट तो ए नन कोड़ेट्स की है उसके बांद फैरिंग्स विदाउट गिल्सलिट्स ये भी जो है कोरेक्ट की लोका नहीं है नोटो कोड की जो है अनुपस्तिती तो कोड़ेटा में नहीं होता है तो एक ऐसा क कारेक्टर जो है में कोड़ेटा और कोड़ेटा दोनों में वो ओके आया फाइरिंग्स विद गिल्सलिट्स हुई वीच इमांग दीजी दकोरेक्ट कंबिनेशन अफ एक्वेटिक मैमल्स यहां पर एक जलिये अस्तंधारी का जो है आपका कंबिनेशन कुछ रहा है मनें जो जूल में पाये जाता है तो आप जानेजिए एफ डॉल्फिन और की बाने जो में रहते हैं एक क्वेटिक मैमल्स के रूपे हैं देखिया सत्रह में जो है नीट सत्रह में कुछ़े हुआ है इसको याद रखना है इसको जैसे डॉल्फिन सील ट्राइगन जो है एक आटे स्क्राइबाए मिला के जो है प्येनर शती इस यह पल्डुों स्टिंग रखने वाला विद्य ने स्टिंग करेक्टर ए और दोसुराय स्लिपोर्फC व्यांद स्क्रामपोगोर्त प्लदफ्क by यह जो है और इस स्टिंग मिला अब होला व् verbal triumph द्मर्फ ग्वारे तो कोई कुस्टन को ध्यान से पढ़ने पर आपका एंसर मिल सकता है नहीं जानते हैं आप क्या कर सकते हैं कुस्टन को वीच फोलिंग लीपर ए और ओफ हॉर्स का ओडर जो है पेरिषू डेक्टाइलिया इसका फेरस जो है इसका फेरस है काविलस सबस्केश है और एक यह प्रूट फेमली है ना एक वेडिव फेमली तो हो सकता है कि और पूछा है तो ठीक है इसकेश पूछ दे इसका family push day, sub-specific push day, तो इसे याद रखा जा सकता है, in case of poriferous, porifera के case में बता रहा है, कि यह spongosil is lined with flagellated cells called conocytes, conocyte cells जो हते हैं, conocyte cells, spongosil और कैनाल को, आपको याद रखना जाएगे, कि पौरी फिरा में, यह जो conocyte, एक special type का flagellated cell है, जो spongosil और कैनाल को क्या करता है, line करता है, घेरता है, जिसका flagellar movement, water current को क्या करता है, बाहर की और धाका देखे, और स्कुलम से बाहर निकालने का काम करता है, choose the correct statement, चलिए, choose the correct statement, अब गो, all mammals are vivipiras, क्या सभी mammals vivipiras है, नहीं, इसका अपवाद दूग है, तो मैंने, mostly mammals are vivipiras, बट दूग मैंने आपको, और नीथो, राइनकस, और नीथो राइनकस, duck, duckbill, duckbill platypus, और दूसरा जो है, टैचो, ग्लोशश, या, काईडीना, या इसी को हम लोग, या स्पाइनी, एंट, इटर बोलते हैं, ये दो ऐसा मैमर्स है, जो मतलब, ओभी पिरस है, बनाए आणडा देने वाले है, आणडा देने वाले मैमर्स में ये दो है, और नीथो, राइनकस, डॉक्विल, प्लाइटीकस, और टैचो, ग्लोशश, इकाइडीना, इस्पाइनी, एंटीटर, बनाए दो है, प्ले नाम है, के नाम है, तो ये दोनों महमेद सब्सक्राइब होते हुए भी अंडा देती है, ओभी पिरस है, तो क्या ये स्टेटमेंट्स, तुदा सही है क्या, ओले स्टेटमेंट्स, और भी पिरस, नहीं, दुग है नाखी, तो अब ये नहीं कह सकते हैं क्यों, इनमस और भी पिरस, और साइक्ले स्टॉम्ट्स, दो नोट पोसेस जोवेन, फिर फिन्स, चलिए दिखते हैं तो आगे, ओल रेप्टाइल्स, थीरी चेम्बर हर्ट, क्य तो खोडाइल, एली, एलीगेटर, और टर्टल, ये तीन ऐसे रेप्टाइल्स हैं, जिसमें फोर चेम्बर हर्ट होता है, तो क्या ये स्टेटमेंट्स हैं, और रेप्टाइल्स हैं, थीरी चेम्बर हर्ट, नहीं है, और फिसेज हैं, गिल कोवर्ड वाई, आयन ओपर कुल क्या स्वभी मच्छली जो है, ओपर कुलम से क्या हो धका होता है, ये भी बास आई नहीं है, करन की कार्टिलेजीनस फिस जो होता है, कार्टिलेजीनस फिसे जो है, इसमें ओपर कुलम क्या होता है, ओपर कुलम एपसेंट होता है, ओपर कुलम नहीं होता है, तो एभी स्ट इसका मतलब हो गया कि एस्क्रेटमेंट हमारा सही है कि और साइक्ट साइक्ल स्टूम्स साइक्ल इस्टूम्स जो है डूनोट पॉसेश जॉब जोलस जॉब इसका सर्कूलर माउथ हो साइक्ल स्टूम्स कि सर्कूलर माउथ क्यम होता है कि इसमें जोव नहीं होता है और पेर्ड फीन भी नहीं होता है जोड़ा पॉंक भी नहीं होता है यह साइक्ल स्टूम्स का बहुत बरा करेक्टर है कि माउथ में जोव का नहीं पाया जाना और पेर्ड फीन नहीं पाया जाना तो इसलिए नोट shared by birds in mammals, नहीं बोट्स और mammals का कॉन ऐसा character ज़िसको आप share नहीं कर सकते, तो भीभी पेरेटी, भीभी पेरेटी के मतलब क्या हो गया, अंडा देने वाला, भीभी पेरेटी के मतलब बच्चा देने वाला animal, तो चीरिया अंडा देती हैं और mammals, चलिए, warm-blooded nature, यह सही है, अ बाट्स और ग्रे दोनों क्या है व्यावmother धेंट है औसीफाइड इंडायक दोनों में ऑसीफाइड इंडायक चाले हैं तो भीवी पारी जातास तोक न। यह आप से दूनों में नहीं कर सकते हैं करन की बॉट्स जो है ओभी पिरस है अब मैमल्स क्या है यह मैमल्स जो है भी भी पिरेटी सो करता है लेकिन बॉट्स जो है क्या है ओभी पेरस है, अंडा देने वाला है, इसलिए यही करेक्टर को आप सेर नहीं कर सकते हैं, बाकि जो मैमस और बोट्स दूने यह तीनु करेक्टर क्या है, सेर कर सकते हैं हम लोग, चलिए, अब फिर हम लोग देखते हैं आगे, केतना देर के हो गया है? तो जादा के भीक्टर के थीक नहीं है, अतना देर में गहें है, तो, which of the following characteristics features always hold true for the corresponding group of animals, possesses a mouth with an upper and lower jaw chordata three chamber heart with one in completely divided ventricle, reptilia cartelogenous endoskeleton chondroirectis or viviparous mammalia हमेशा जो है सही कौन होगा तो viviparous सर्फ होगा नहीं करत की दूग हम लोगों को मिला था cartelogenous endos three chamber heart यह भी नहीं मिलेगा possess यह जो है इसलिए सबसे ज़्यादा accurate answer यह हो जाएगा चलिए अब देखते हैं which of the following feature is not present in the phylum arthropoda arthropoda में कौन सा जो है features नहीं पाया जाता है तो paraphoria paraphoria enelida में पाया जाता है हम लोग यहीं बसे लगता है मिल गया enelida जो है jointed appendage arthropoda का मतलब होता है jointed appendage chitinous endoskeleton जो होता है chitin के बना होता है metameric segmentation arthropoda का character है इसलिए paraphoria जो है arthropoda का character नहीं है paraphoria enelida का character है इसलिए answer यह होगा चलिए body having mass work of cells internal cavity lined with food filtering fragilitated cells and indirect development are the characteristic feature of phylum देखिए आप यहीं से जो है filter fragilitated cells konocyte बहला हम दो देखे थे कि porifera का जो spongosil होता है canal होता है वो एक fragilitated cells से क्या होता है lined होता है जो food उसके movement से क्या होता है भोजन को च्छाना जाता है water को क्या की जाता है move कराया जाता है तो इसका जो है क्या हो जाएगा porifera जो है हो जाएगा मेटा जेनेसिस मेटा जेनेसिस को हम लोग क्या बोलता है अल्टर्नेशन अफ जेनेरेशन आप लोग परे सिलेंट्रेटा जो परे होईएगा तो सिलेंट्रेटा में और वेलिया का लाइप साइकल जो परते हैं तो उसमें देखते हैं अल्टर्नेशन अफ जेनेरेशन आता है और अल्टर्नेशन अफ जेनेरेशन के लिए हम एक सब उज करते हैं मेटा जेनेसिस इसमें क्या होता है कि पॉलिप फॉर्म मेडूसा में और मेडूसा पॉलिप में क्या होते रहता है चेंज होते रहता है तो पॉलीप जो है औसेक्शूल फर्म है और मेरोस्वा नीट सेक्शूल फर्म मातलब सेक्शूल औसेक्शूल फॉर्म में क्या होते रहता है चेंज करते रहता है इसी को हम लोग अल्टरनेशन अफ जनेशन मेटाजेनेसिस काते हैं, तो क्या कहता है, कि अपरेंस अफ ड्रास्टिक चेंज इन फर्म दूरिं पोस्टेंब्राइनिक डिवलाप्मेंट, पर्जेंस अफ सेग्मेंटेड बडी एंड पार्फिनो जनेटिक मोड़ फर्जेंस अ जनेशन अफ जनेशन बीट्वीन और सेक्सूल, और सेक्सूल मतलब यहां बदल सकता है, पॉली पॉली फर्म दे सकता है, और सेक्सूल फेज, मेडूरुशा फर्म और गनाइज़सर, ऐसा इसी को बदल देगा तो एक सवाल बन जाएगा, इसी तरह का हम दो देखे हैं कि क पॉसन से तो चलाकी भी किया है, चलिए, अब जो है, यह जावलेस फिस, माने बिना जावरा वाला मचली, फिच लेज एक इन फ्रेस वाटर, अपना अंडरा जो है, फ्रेस वाटर में देती है, एंड कुझ एम्योसेट लारवा, आफ्टर मेटामॉर्कोसिस रिटर्न टू दा ओसिया, ऐसा कहानी जो है, पेट्रो माईजन के साथ है, पेट्रो माईजन जो है, एक ऐसा जावलेस फिस है, जो अपना अंडरा देने के लिए, हाँ, फ्रेस वाटर में जाती है, वह अंडरा देती है, अंडरा का वहाँ हैट्चिंग होता है, उसे क्या होता है, एमोसियेट लार्वा का जो है फ्रमेशन होता है और लार्वा जो है लार्वा जब मेठा मर्फाइज हो जाता है उसका मेठा मर्फोसिस हो जाती है उसके बाद में फीर से वो समूंदर में क्या होता है फीर से वो समूंदर में रिटर्न करता है और सेस लाइफ जो है क्या करता आता है तो फिर फ्रेस्वाटर मने किसी रिभर में आके वहां पर अपना जो है आंडा देना उसके आंडा का हैफ्चिंग करना लारबा निकलना और लारबा फिर से उस जन में पेट्रुमाईजन की कहानी है यह हमेशा चलते रहता है इस चीज को भी यादा बना यूनिक प्र प्रासाइट अफ यूमन डज शो भी वी पिरेटी मने इंडो प्रासाइट अफ यूमन सोज भी वी पिरेटी तो कौन है ट्राइक के नेला स्पाइड एलिस एसकेरिस लूम्रिक वाइट एंसाइक्लोस्टुमाटा डियूडे नेले इंटिरूब बायस भर्मिकुले रिश तो यह अपना याद रखना है बाकी यह सब शिरू-शिरूमेट्स मतलब इसके हलमेंथिस के सदस्टे हैं और यह ज्यादा अन्रा देते हैं भीवी प्रेटी सू नहीं करते हैं चलो अब हम लोग देखते हैं थ्रसा वीडियो लंबा हो जा रहा है लेकिन क्या करिएगा इतना सवाल है इसमें कि फिर हम लोग को नहीं बांट के चलेंगे तो अबहले इसी वीडियो का आप लोग दो नहीं एक्सेप्शन सकीं सर्कुदर माउथ जाओ अप्सें इंटी मेंट विडाउथे स्केल स्केल अपनेच्ट साइकलो इस्टोम अटा बाडी कोबड विच फेदर्स स्किन मास्टें ग्लैंडूलर फोर लिंफोर मूविंस लॉंग्स वीडियर से चले और थ्रस अपर के देखते हैं मैमेरी गलाएंड हेर ओन बाडी पीनी टू पेर्स अफ लिंब्स इसक्या इसक्राइब चलिए यह 32 नंबर का कुश्टन जो है थ्रसा मने है कन्फूजियस करा कि फीच व फॉलूइं रिपरजेंट था कॉरेक्ट कॉम्बिनेशन विदाउट एनी एक्सेप्टन मने को रहा कि कॉम मने ए जो कारेक्टर दिया है उसका क्लास दिया है एदम कॉन क्उरेक्ट है बिना किसी अपवाद का तो कवादा देखिए सुकी एन शर्कुलेटरी माउत जो अपसेंट इंटीगोमेंट विदाउट एसकेल पियारड एपेंड़ेज है साइक्लो एस्टोमेटा आप अब पिछले ही पूस्टन में देखे होंगे कि साइक्लो एस्टोमेटा में पियर्ड पियर्ड फिन्स पिन तो पिर्ड फिन क्या होता है एपसेंट होता है यह बला का एक्रेक्टर तो क्या हो गया अप्वाज में हो गया यह भी इंसर सही नहीं हुआ बॉड़ी को बॉड़ी फिदर्स यह बॉड़्स का दिरा ठीक है एसकीन मौस्ट इन ग्लेंडूलर यह बात एकदम क्या है ड्राइव होता है बने बॉड़्स का जो एसकीन होता है ड्राइव होता है और ग्लेंडूलर नहीं होता है केवल इसमें प्रीन ग्लेंड केवल प्रीन ग्लेंड जो है वो केवल कहां पाया जाता है टेले रिजन में न तो इसमें कोई option जो चार option दिया हुआ है ना कोई option जो है इसमें सही नहीं है मैमेरी ग्लेंड हेयर और बाड़ी पीनी जो जो पीनी है यह पूरे मैमास में नहीं होते हैं यह प्रोटो थेरिया में जैसे प्रोटो थेरिया में यह पीना जो है अपसेंट होते हैं तो यह भी option अपवाद वाला हो गया उसी तरह से कॉन रिक्षिस में क्या होता है ठीक है सब ठीक है गिल्स जो है विदाव ऑपर कुलम सही है लेकिन इसका अपवाद कौन है चाई मेरिया चाई मेरिया जो है एक कॉन रिक्षिस है जिसमें गिल्स लिट्स ऑपर कुलम से क्या होता है ता इसलिए इसका कोई जो ह इसका कोई भी जो है, option सही नहीं है, लेकिन अगर सबसे ज़्यादा किसी को माना जाए, अगर एक चुनना ही परे, तो इसका एकुरे टेंजर क्या होगा, डीव होगा, लेकिन मने अगर देखा जाए तो यह भी सही नहीं है, missing है, question sitter से थोड़ा सा missing हुआ है, तो ऐसे सवाल का जब आप जो लड़का जोंची लिख दिया होगा, ऐसा चर्चा में आया था, जिस यह में से जो च्वाइस जो बच्चा लिख दिया होगा, उसका यह वो कुस्टन एकदम निस्चित सत्य हो गया होगा, चलिया हुआ है, चलिया, फीच अब दा फॉल्लिग एनिमल इनिमल भीवी पेरूस, फ्लाइंग फ्लाइंग फॉक्स वैल, वेल, एलिफ्याइनि इनिमल एक चारोगा क्या है जाएशा होुआ है, प्लाइंग फॉक्स वैक चमगाः यह वेलृ भी बच्चे को जन देती है यहे जो फिलाइंग हेक याड़ तो ऑद फॉल्लिप्स है आको, वे इस इसी को किए वाल प्लाय टीपस लिख दिया है डग्वीढ प्लाइटि पस जो है ऑँ अन्डदेने वाला क्या है अन्डदेने माल साह इसलिए नौट भी भी पिरस पाला हो जाएगा चलिए, which of the following characteristic is mainly responsible for divertification of insect on land, बन्हें कौन ऐसा character है, जो insect को धरती पर divertification के लिए उतरदाई है, तो exoskeleton, क्योंकि इसका exoskeleton जो है, insect कार्थोपोड़ा का, काईटीन का बना होता है, तो काईटीन क्या करता है, कि उसको environment से क्या करता है, save करता है, बचाता है, तो protection भी है, यह सब के कारण जो है, वो land पर क्या कर दिया है, divertification हुआ है, उसका फैला हुआ है, अब एक दो कुछन और हम लोग देखते हैं, इस इधर बला को, चलिए वीडियो थोड़ा से लंबा हो गया है, लेकिन आप लोग इसको रुप रुप के देखिएगा, कभी तो इतना आप पूरा जब तक describe नहीं किया जाएगा, खाली answer चेक दिया जाएगा, तो फिर उसके क्या मतलब रागिया वीडियो बनाने का, चलिए, select the ठेक्शन, maintain wild diet, represent both marine and fresh water as basic, तो echinodermata पूरा जो है, क्या होता है, exclusively marine है, tenophora भी exclusively क्या है, marine है, cephylocorata भी क्या है, marine है, ये nighderia जो है, nighderia, nighderia को हम लोग सीलेंट्री बहरता है, सीलेंट्रेटा, सीलेंट्रेटा का ही modern नाम, nighडेरिया है, तो nighderia जो है, ए mostly marine है, क्या है, mostly marine है, लेकिन कुछ जो है, जैसे hydra जो है, hydro कहा से है, फ्रेस वाटर से इसलिए नाइडेरिया क्या हो जाएगा इसका एकुरेट इंसल हो जाएगा इस तरह से हम यह भी चीज़ सेख सकते हैं कि इकाइनो डर्म्स टीनो फोड़ा और सिफाइलो कॉड़टा यह बिल्कुल मैरीन होते हैं समुंदर में इसके जितने भी सदस हैं सभी इस सदस्व कहां पाए जाते हैं समुंदर में पाए जाते हैं इसलिए अपना एंसरे रहे हुगा इसकी जो है इसके जो है रीजेनरेशन का जो है को है बते होता है इसी लिए प्लाण टी हेलमेंथिस में प्लाण इरिया को मुझ याद करते हैं रीजिनरेंस इन पौर क्या होता है इसका हाई होता है तो रीजिनरेंस्थ refгляд का हाय होता है यह marine cartilaginous fish there can produce electric current, एक ऐसा समूंदरी मचली, तो mostly cartilaginous ही होता है, वो electric current उत्पन कर सके, इसको electric fish भी कलते हैं, तो वो है torpedo, आपको याद करना होगा, टर्पेडो क्या है, तोर्पेडो, electric fish, आपको याद करना होगा, टर्पेडो, electric fish, उसके बाद में, यह जो प्राइस्टीस है, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, सौ फिशेज, सौ फिशेज बोलते हैं इसको, trigon को, poigenus fish, ना, stingrace, stingrace भी का सकते हैं, इस तरह से, इसको, इसकोलियोडन को dog fish, ना, इसकोलियोडियोडन को क्या बोलते हैं, dog fish, इस सब सवाल आप से पुछे जाएंगे, चलिए, which of the following are correctly matched with respect to the taxonomic classification, taxonomic classification के अधार पर इसको हम लोग को चुनना है, देखते हैं, चुनते हैं, which of the following are correctly matched with respect to the taxonomic classification, housefly, butterfly, ccfly and silverfish, incepta, spiny antitore, a spiny antitore, a spiny antitore, पकरा गया हैं, पर spiny antitore क्या है, भलो सब, mammals है, अन्डा देने वाला mammals, तो क्या ही कोई नो डर्माटम होगा, नहीं होगा, flying fish, cuttlefish, और silverfish, यह silverfish जो है, आर्थो पोड़ा है, आर्थो पोड़ा है, a cuttlefish सेपी आए कथी है, मो लस्का है, यह flying fish अब को जो है, fish में आगया, bonifix, centipede, millipede, spider, scorpion, तो चलिए यह जो है, यह अपने आप, इस पाइने आंटीटर जो है, क्या है, इस पाइने आंटीटर, यह मैमेल्स है, प्रोटोथेरियन्स है, यह काइनोडरमेटर नहीं होगा, flying fish, cuttlefish, यह मुलास्का है, यह silverfish, आर्थो पोड़ा है, centipede, chilopoda, chilopoda, इसका क्लास होगा, इसलिए इनसेटर नहीं होगा, तो सबसे एकुरे टेंसर क्या होगा इसका, यह जो है, which group of animal belongs to the same phylum, same phylum में, prawn, jhinga, scorpion, locosta, चलिए, sponge, c-anemone, starfish, तो starfish का है, echinodermata का है, फाइला में echinodermata होगया, sponge किसका होगया, पोड़ी, फेरा का होगया, c-anemone, c-anemone, आप उसलेंटरेटा का होगया, तो एदा तीनुक फाइलाम अलगे-अलगे होगया, malarial parasite, protozoa phylum का हो जाएगा, amoeba और mosquito यह दोनों जो है, protozoa का होगा, लेकिन यह mosquito क्या हो जाएगा, arthropoda का हो जाएगा, इसलिए यह एंसर सही नहीं होगा, और जो, और तो यह दो एनलीठा का होगा, एनलीठा का होगा, pin warm, pin warm जो है, आपको इसके हलमैनतीज में चला जाएगा, tape warm, platy हलमैनतीज में चला जाएगा, तो ए भी अंसर नहीं होगा, इस लिए जो है ये जो वैसी लिए गीत आर्था यूदर्व और पोड़ा फाइलम का है इसलिए इसे देखने से हमलों के पता लग रहा है कि कुशन का थाइप है कुशन काइसे कैसे पूछ सकता है कुशन काइसे काइसे पूछे गा चालिश नंबर का जो है इधर बाला है नहां है नहां है चालिश अच्छ कणya गुंच जाएं मैंच अअ मैंच मैंच द कंद अनिमल को न फिर श्री ओ सिकथरािस्तिंट को न्ग जा इंवलिश पालuna को धृटन। एक्तालिस चला गयाना उल्टा हो गया है ठीक है चालिश ली मुलश देखते हैं हम लोग ली मुलश जो है ए एडेम्सिया एडेम्सिया जो है सिलेंट्रेटा का है और पेट्रोमाईजन पेट्रोमाईजन किसका है एथियोफिस रेप्टेलिया है एथियोफिस टेरेस्टियल पेट्रोमाईजन इक्तो परासाइट एडेम्सिया रेडियल सिमेट्री रेडियल सिमेट्री है लेकिन ये पौरी फिरा का नहीं है किसका है वह लिए शिलेंट रेटा का है बाकी सब ठीक है तो इसलिए एंसर क्या होगा इसका ये अब देखते हैं आगे हम लोग चलो काता है कि one of the representative of phylum arthropod is offal fish, flying fish, cuttlefish, silver fish चलो ये आपको मचली है, cuttlefish, sepia, ये मुलास्का का हो गया ये जो है flying fish, ये bonny fishes हो गया और ये silver fish जो है arthropoda में है चलो the characteristics of class reptilia are आपको character देना है तो हम लोग देखते हैं पढ़ते हैं को आता है कि body covered with moist skin which is a divide of a scales, ear is representative by timpainam ये तो ठीक है elementary canal, urinary blood and reproductive track open into a common cloaca चली ये भी, तो यहां बोडी जो होता है और किसी-किसी में क्या होता है इसकेल्स तुपाया जाता है, scales, scutes ये सब जो होते हैं इसलिए नहीं होगा fresh water animals with bony endoskeleton air bladder to regulate biogancy marine animal with cartagenous endoskeleton body covered with plicoid scales body covered with dry and cornified skin चलीए इसलिए नहीं चलीए इसलिए नहीं चलीए इसलिए नहीं चलीए इसलिए नहीं चलीए तो बोडी जो है covered with dry and cornified skin ये आपको याद रखना होगा reptiline characters जो है, scale covers the body epidermal आपने बोला है कि skills जो है क्या होता है devoid skills होता है गलत है they do not have external yield, सही बात है external yield नहीं होता है तो इसलिए सबसे ज्यादा एक रिट इंसर कौन हो जाएगा अब जो है which of the following group of animal breed produced only by sexual means ये भी एक बड़ा important सवाल है कि कौन ऐसा animal का group है जिसमें केवल sexual reproduction होता है तो nideria जो है, nideria में दोनों होता है periphera भी तो बहुत external, बहुत और sexual and sexual reproduction आप NCRT किताब करहें तो साप-साप लिखा हुआ है proto-joba में भी और sexual and sexual reproduction होता है हम लोग malarial parasite के life cycle पढ़े तो उसमें sexual and sexual life cycle था तो टीनो फोरा जो हम लोग का तो इस point को हम लोग को रट ही देना चाहिए कि टीनो फोरा जो है ऐसा phylum है जिसका जो है तुरे animals के वल किस तरह से होते हैं sexual means के बारा important है नोट करने की बात है चलिए ठीक है इसका जो है चलिपोरा जो है सी एनीमोन है ट्रीपलो ब्लास्टिक ना यह तो ठीक है लिए यह क्या होंगे डीपलो ब्लास्टिक इसलिए यह नहीं होगा सिल्भर फीश सिल्भर फीश एक Toral and Pelvic Finz joy ?" कोडा यह ओँ ए सिल्भर फीश भाई एर्थ रोपॉरा ना है सिल्भर फिश क्या है और्थ रोपॉरण है तोiddag老理ish pral is और मैमेलिए इसका ठीक है गउपलो dat इनपरिंट इंपहांपुई द्रॉपलोड आप इसका जो लोजी के लेम और नीथो राइनिकस है और एक है टैचो गलोसस वो इस पाइन एंटीटर है यह दोने एक्जाम्पों याद रखने से कोई तरह कुछन हम लोग का सल्व हुआ है चलिए अब हम लोग क्या करते हैं आगे जो है सार्क याइन डॉग फिश सार्क एक अगाटेबिश थिस है और डॉग फिश इसकोलोडियम डिफर फॉन इसकेट इन रीस विकावग जो हैएँ इसकेट और रीस कैसे भीन है तो एदियर प्यक्टोरल फीन इस विरीष पेक्टोर्ल जो फेंस है ओर उर दिस्तिंक्तुल मार्क अउस allow for you बड़ी में इसका प्रेक्टरल फिम जो है औस पॉस्ट नहीं दिखता है यहीं आंतर है दोनों में आप देखिएगा इन वीज वन अप दो फोलोविंग दा जीनस नेम इट्स तू करेक्टर एंड इस फाइलम और नोट कोरेक्टली मैच्ट चलो पाइला का देखिए पाइला का मुलास्का है तो बड़ी सेगमेंटेशन नई योगा यहीं जग छट गया माउथ विठ रेडूला यह तो सही है लेकिन बाडी सेग्मेंटेशन मुलास्का जो है यह वाला कारेक्टर क्या है घर पर है बाकी तो मुलास्का माउथ विठ रेडूला यह सही है और आपको चेकना कौंची है नौट टू कारेक्टर एंड इस फाइलमार नौट कॉरेक्टली मैच तो एक कारेक्टर इसके मैच नहीं किया चलिए तो एंसर तो हम लोगों जो है पहला ही मिल गया है लेकिन फिर भी हम कुछ और को देखते है क्या मतलब वह एफ इस टेरिय एश्टार फिस पाइनिय स्कीन इकाइनी डर्म टर इस फाइनी स्कीन भी होटा है अएकाइन का भी आक्षिए सही है साइफन सिस्टम इसका है पूर बीरिंग पूरी फिरा साइकों पूर बीरिंग इसमें कैनाल सिस्टम भी पाए जाएगा और पेरी प्लानेटा अमेरी कहना कॉकरोच जॉइंटे डेपेंडेज आर्थरोपोड़ा काइट इस एक्सक्रेटर ऐसे ही हम लोग पहले ही मिल जा था तो फिर तो ऐ तो गलात होly जाएंगे ऐidoresिकाणत पहुंचे हैं बहुत मन्जिल की ओड़िय मिलT इस तन देबैरन। पर्दक्राइब ज्पाएब ऐसे, लोग गश्टम पहुंचे हैं अपने इस जा व्यूर् सॉथ। यहां पर और नीथो राइनकस जो है बार बार दे रहा है यह क्या है ओभी ओभी पेरस होगा ओभी पेरेटी सो करेगा रहेँ एक डाडन लिजाइड नोगlingen तो यह थीरी चैमबर हर्ट होगया जो है यह आपर एक पूरा गलत हो गया इस टाइब का भी बड़ा सवाल कुछ रहा है इसलिए पूरे इनिमल्स किंग्डम को क्या करना होगा उसके कारेक्टर पर थोड़ा है तब जाके जो है ओल रेप्ताइल स्पोसे सेशेजी है ओल्लब दॉटाइल पॉसेस सेशेज़्ट थीरिचेम्बर हर्ट क्या इप्रागे इंडिर्टी चेम्बर हर्ट एक सेथेप्ट्रागे इनिद कोल बलॉडड इसल्टी टीक है लेकिन हैंलोग जानकारी के वाद्वर्च सभी रेप्टाइल के थिरी चेंबर नहीं होता है उन्हों देखे तो इसलिए एक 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 कोरेक्टली डिस्क्राइब नहीं कर रहा है ओल बोनी फीसेज है फोर पेर्स ओफ गिल्स इन और अपर कुलम उन इच साइट और इस पॉंज और मेरी नहीं पॉलर से तो ओल इस पॉंजीला जो है एक एस पॉंजीला यह कैसा सब्सक्राइब पर आप पुछा जा चुका है ना तो हम इस सबसे ज्यादा क्या होगा तो इस वह ध्यान से परिये गए इसमें कुछ नहीं है इस सब कुछ नहीं है ध्यान से परियेगा ना तो यह अपने आप क्या हो जा रहा है निकाल जा रहा है थोरा सा ध्यान से परने की जरूरत है थोरा सा चलिए अवाट वील यू लू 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 पॉर दा इडंटिफाइ दख दख अप्रारिव थीडिट फीमेल अप्रश अड़्वर्स क्लास्पर बॉर्न पीलिग फिंज थिंग्ष मनें आप एक ढम जो है आप इसको जो इंसी आथी का लाइन है जो है देखिएगा तो मेल सार्थ में जो है मेल सारप दिया है उसमें कलैस पर सोते हैं जो उसके पेल्विक फिंपर क्रेस पर सोते हैं यह बहुत बड़ा कारेक्टर हैंगा चलिए वीच अप्ट फॉल्लूइंग ग्रूप ऑफ एनिमल इजेक औरेक्ली मैच्ट विच इट्स पीचर्स बिदाउट एनी एक्सेप्शन फिर इसी तरह तो पुछ रहा है कि कौन ऐसा जो है ऑप्शन है इसमें जो एकदम कॉरेक्ली मैच है बीना किसी एक्सेप्शन का फ पिछले ही सब सवाल मिला है तो क्या यह सही है नहीं है कोड़ाटा पॉसेश माउथ विद आयन ऑपर एन लुवर ज़व मैं में लिया की बर्थ यंग वांस कुछ अंडे भी देते हैं कोड़ाटा में जो है पॉसेश माउथ विद ऑपर एन लुवर ज़व कुछ कॉड़ेट जॉवलेस भी है एक नहीं था सबसे ज़्यादा एक कॉड्रिक फीश जो है एक कार्टिव जेन स्थिस आई कोड़ेट्स का मतलब कार्टियम इसका इंडवेस्केलेट न क्या होता है इसलिए ज्यादा होगा इसलिए बाकि बहुत को ऐसे बना दिया है कि देखने में क्या लग रहा है बहार ही लग रहा है लेकिन बहार ही नहीं चलिए तो आज हम लोग इतना रहने देते हैं अब सिस कुशन जो है अगले वीडियों में बनाएंगे त्टों अब वीडियों लंबा हुआ है आप इसे नहीं लिजिए इसको जो है पार्ट पार्ट में देख देखे बनाएए 50 कुसन है और देख रहे हैं कि कुसन कैसे जो है उसी को हेरा फेरि करके कुसन क्या कर रहा है पूच रहा है अगर यतना कुसन बना के अतना कॉंसेप्चुली बनाईएगा और एंसी आटी एनिमल किंग्डम एक पूरा पढ़ लिजिएगा तो एनिमल किंग्डम से सारा सवाल जो है बन जाएगा यह भी अपने आप में के इंपरोटेंट कुस्च्चन है तो चलिए आज इतना रहते हैं बेस्ट अप लग एदम कर दो कर दो